गुड मॉर्निंग आज हम फाइलम आर्थ्रोपोडा के एक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में जिस एनिमल का अध्ययन शुरू करने जा रहे हैं, उसका कॉमन नेम है Prawn, झींगा मछली जिसे कहा जाता है। इसकी डिटेल स्टडी हमें करनी है। तो सबसे पहले Prawn जिस एनिमल की स्टडी हमको यहाँ पर करनी है, ये एक्वेटिक एनिमल है, जलीय जंतु है और बहुत सारे देशों में इसे सी फ़ूड के रूप में काम में लिया जाता है। स्वच्छ जल और समुद्री जल दोनों ही प्रकार के एनवायरनमेंट में ये एनिमल्स जो हैं वो सरवाइव करते हैं। शुरुआत करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Prawn. Prawn का वर्गीकृत स्थान क्या है? किंगडम एनिमेलिया, जैसा कि हम जानते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा का जंतु है। आर्थ्रोपोडा यानी संधित उपांग या जॉइंटेड अपेंडेजेस वाला एनिमल है। इसकी क्लास का नाम है क्रस्टेशिया। लेटिन वर्ड क्रस्ट से लिया गया है, जिसका अर्थ है बॉडी के ऊपर हार्ड शेल की उपस्थिति बाह्य कंकाल के रूप में। ऑर्डर है इसका Decapoda. Ten pair of appendages के हिसाब से यहाँ पर अपेंडेजेस जो हैं उनका नंबर काफ़ी होता है। फैमिली इसकी है पेलिमिनोइडी और जीनस पेलीमोन। स्पीशीज जिसकी स्टडी हम यहाँ करने जा रहे हैं वो है मेलेको सोनाई। ये एनिमल की सिस्टमेटिक पोजीशन। अब डायग्राम आप इसका देख पा रहे हैं। शुरुआत करते हैं इसकी बॉडी की बाह्य आकारिकी से। सबसे पहली बात, ये एनिमल जो हैं ये नेचर के हिसाब से नॉक्टर्नल एनिमल्स कहलाते हैं। रात के समय पानी से बाहर आकर के एक्टिवली देखने को मिलते हैं और दिन के समय अधिकतर अंधेरे या अंदर वाली जगहों पर रहते हैं। देखने में शेप और साइज़ के हिसाब से 50 सेंटीमीटर तक के Prawn आसानी से पानी में मिलते हैं। कलर के हिसाब से जो स्मॉल एनिमल्स होते हैं वो वाइट ट्रांसलूसेंट बॉडी वाले होते हैं। एडल्ट एनिमल्स जो हैं जनरली उनका colour light green, light orange colour का होता है। जो स्पेसिमेन आप लैब में देखते हैं वो प्रिजर्वेशन के कारण डार्क ऑरेंज और ब्राउन कलर का दिखाई देता है। तो अब बात करते हैं बाह्य आकारिकी की। ये एनिमल हमें देखने में कैसा दिखाई देता है। जैसा कि डायग्राम में आप देख पा रहे हैं, एनिमल की पूरी बॉडी जो है इसके ऊपर एक हार्ड स्पेशल कवरिंग प्रेजेंट होती है जो एनिमल का एक्सोस्केलेटन बनाती है।
एक्सोस्केलेटन यहाँ पर जो है, एक्सटर्नल कवरिंग यहाँ पर जो होती है वो काइटिन नामक सब्सटेंस की बनी हुई होती है और यह काइटिन नामक सब्सटेंस एक्सटर्नल स्केलेटन की फॉर्मेशन करता है और बॉडी के सेगमेंट्स के हिसाब से इसका अरेंजमेंट भी अलग-अलग होता है। बॉडी की शेप जो है इलोंगेटेड, बाइलेटरली सिमेट्रिकल और स्पिंडल शेप की, कॉमा शेप की बॉडी एनिमल की देखने में दिखाई देती है। अब बात करते हैं बॉडी के डिवीज़न की। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, एनिमल की बॉडी बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। आगे वाला हिस्सा जो होता है उसको, आगे वाले हिस्से को सिफेलोथोरेक्स यानी कि हेड रीजन और थोरेसिक रीजन एक कंबाइंड स्ट्रक्चर के रूप में होते हैं, जिन्हें सिफेलोथोरेक्स के नाम से जाना जाता है। पोस्टीरियर बॉडी का रीजन जो होता है वो एब्डोमिनल रीजन या उदर वाला भाग कहलाता है। पूरी बॉडी के ऊपर यहाँ पर एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट है। सिफेलोथोरेक्स वाला एक्सोस्केलेटन कैरापेस के नाम से जाना जाता है, यानी कि ये एंटायर सेगमेंट्स जो होते हैं वो सिंगल कवरिंग के थ्रू कवर रहते हैं। एक बात और, कैरापेस का ये जो एक्सोस्केलेटन यहाँ पर है ये बॉडी के एंटीरियर एंड के अंदर एक ब्लेड जैसा नुकीला स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाता है, जिसे रोस्ट्रम के नाम से जाना जाता है। एब्डोमिनल रीजन के अंदर मिलने वाला एक्सोस्केलेटन यहाँ पर हर सेगमेंट के साथ अलग-अलग छोटे-छोटे पार्ट्स के रूप में होता है, लेकिन ये सारे स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो परस्पर एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। एनिमल की बॉडी का डिवीजन यहाँ पर इन टोटल 19 सेगमेंट एनिमल की बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। बॉडी में नंबर ऑफ सेगमेंट्स हमेशा फिक्स रहते हैं, जो 19 सेगमेंट्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। अब ये 19 सेगमेंट किस तरीके से डिविजिबल होते हैं ये हम यहाँ पर बॉडी के डिवीजन के साथ आगे चलते हैं। पहला हिस्सा सिफेलोथोरेक्स वाला रीजन और सेकंड पोर्शन जो है वो एब्डोमिनल रीजन कहलाता है। तो पहले बात करते हैं सिफेलोथोरेक्स वाले पोर्शन की। सिफेलोथोरेक्स, सिफेलो यानी कि हेड रीजन एंड थोरेसिक यानी कि वक्षीय भाग, बेसिकली दो हिस्सों से मिलकर के बना है। बॉडी का एंटीरियर टिप वाला रीजन हेड रीजन होता है, एंटीरियर पार्ट ऑफ सिफेलोथोरेक्स कहलाता है। हेड रीजन के अंदर यहाँ पर बॉडी के जो सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं उनका नंबर टोटल 5 होता है और बॉडी के हर सेगमेंट के साथ वन पेयर ऑफ अपेंडेजेस यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। It means five pair of appendages जो हैं वो बॉडी के हेड रीजन पर मिलने वाले इन सेगमेंट्स के साथ अटैच्ड रहते हैं।
Thoracic region just behind the head thoracic region present होता है। Thoracic region basically eight segment से मिलकर के बना हुआ होता है और इन आठ सेगमेंट के साथ एक एक जोड़ी अपेंडेजेस यहाँ भी प्रेजेंट होते हैं। इनमें से first three pairs of appendages जो होते हैं उनको मैक्सिला के नाम से जाना जाता, जैसे स्ट्रक्चर वाले होते हैं, इसीलिए इनको मैक्सिलीपीड्स कहा जाता है। एंड लास्ट फाइव सेगमेंट्स यहाँ पर जो हैं उनमें मिलने वाले अपेंडेजेस जो हैं बेसिकली वॉकिंग का काम करते हैं, इसीलिए उन्हें वॉकिंग लेग्स के नाम से भी जाना जाता है। तो अपेंडेजेस के रेफरेंस में मैं बताना चाहूँगी, एनिमल एक्वेटिक एनिमल है, लेकिन पानी के आसपास की ज़मीन पर ये अपनी वॉकिंग लेग्स की सहायता से भी मूवमेंट यहाँ पर करता है। इस तरीके से in total eight plus five is equal to thirteen segments जो हैं वो यहाँ पर मिलकर के एनिमल के थोरेसिक रीजन की हेड और थोरेसिक रीजन की कंबाइंड स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसे सिफेलोथोरेक्स के नाम से जाना जाता है। इस पूरे रीजन के ऊपर यहाँ पर जो कवर प्रेजेंट होता है वो कैरापेस के नाम से जानते हैं। हार्ड काइटिन का बना स्ट्रक्चर जैसा कि हमने डायग्राम के अंदर देखा, और एंटीरियर एंड ऑफ कैरापेस के ऊपर एक जोड़ी आंखें, compound eyes, one pair of compound eyes जो होते हैं वो कैरापेस वाले स्ट्रक्चर के एंटीरियर एंड के ऊपर यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। इसके साथ साथ आगे की तरफ एक नुकीला स्ट्रक्चर यहाँ पर ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, जिसे रोस्ट्रम के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एब्डोमेन रीजन की, उदर वाला भाग। एब्डोमिनल रीजन 13 सेगमेंट्स के बाद आगे के रिमेनिंग जो सिक्स सेगमेंट्स होते हैं, छह खंड यहाँ पर जो होते हैं उन्हें उदरीय खंड या एब्डोमिनल अपेंडेजेस के नाम से जाना जाता है। एब्डोमिनल रीजन जो होता है सिफेलोथोरेक्स के जस्ट पीछे प्रेजेंट होता है। यहाँ पर हर सेगमेंट जो होता है वो सेगमेंट एक दूसरे के साथ अटैच होता है, लेकिन सेपरेटली हम इन सेगमेंट्स को आसानी से देख सकते हैं। और इन छह सेगमेंट के साथ भी हर सेगमेंट के साथ वन पेयर ऑफ अपेंडेजेस यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। टोटल यहाँ पर मिलने वाले अपेंडेजेस एब्डोमिनल अपेंडेजेस कहलाते हैं। और ये अपेंडेजेस जो होते हैं इन अपेंडेजेस को पर्टिकुलरली प्लियोपोड्स के नाम से जाना जाता है। ये सारे के सारे सेगमेंट्स जो हैं इन सेगमेंट्स के ऊपर इंडिविजुअली यहाँ पर एक्सोस्केलेटन मौजूद होता है जो कि काइटिन का बना हुआ होता है।
लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट यहाँ पर जो होता है उसको पर्टिकुलर नाम से जाना जाता है, जिसे यूरोपोड कहा जाता है। यूरोपोड वाला रीजन जो होता है, इस रीजन को टेल फिन के नाम से भी जानते हैं। ये पानी में एनिमल को तैरने में मदद करता है और इस रीजन के लास्ट में एनिमल की बॉडी का लास्ट पोर्शन जो है उसे टेल्सन के नाम से जानते हैं, जो कि एक नुकीला पॉइंटेड लास्ट एंड यहाँ पर होता है। तो इस तरीके से एनिमल की बॉडी में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एब्डोमिनल सेगमेंट्स अलग दिखाई दे रहे हैं और सिफेलोथोरेसिक रीजन कैरापेस के थ्रू यहाँ पर ढका हुआ है। एंटीरियर एंड के ऊपर कैरापेस का बना हुआ रोस्ट्रम, तुंड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है और यहाँ पर जो नॉच प्रेजेंट है रोस्ट्रम और कैरापेस के बीच में नॉच लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर एनिमल की eyes, one pair of eyes यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं। नीचे की तरफ ये वैरायटी ऑफ अपेंडेजेस हम इस डायग्राम के अंदर देख पा रहे हैं। बॉडी का डिवीजन 19 सेगमेंट में और हर सेगमेंट के साथ वन पेयर ऑफ अपेंडेजेस यहाँ पर प्रेजेंट है, जो कि अलग-अलग फंक्शंस के अकॉर्डिंगली अलग-अलग नामों से यहाँ पर जाने जाते हैं। बॉडी का पोस्टीरियर एंड टेल्सन जो है वो भी इस डायग्राम के माध्यम से आप अच्छे तरीके से देख पा रहे हैं। तो ये थी एनिमल की एक्सटर्नल morphology की बात। अब बॉडी के अंदर मिलने वाली एक्सटर्नल ओपनिंग या एक्सटर्नल अपर्चर्स कौन-कौन से यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। Prawn में एंटीरियर एंड जो है सिफेलोथोरेक्स का, वहाँ पर मिड वेंट्रल पोजीशन के अंदर एक छोटी सी ओपनिंग प्रेजेंट होती है जिसे माउथ के नाम से जाना जाता है। आहार नाल का प्रथम भाग जिसके माध्यम से एनिमल फीडिंग के प्रोसेस को परफॉर्म करता है। आहार नाल का अंतिम सिरा लास्ट स्ट्रक्चर एनस के रूप में ओपनिंग यहाँ पर प्रेजेंट होती है और ये ओपनिंग जो है ये भी बॉडी के मिड वेंट्रल पोजीशन पर यानी अधर तल पर उपस्थित होती है और इसकी उपस्थिति टेल्सन वाला जहाँ पर एब्डोमिनल सेगमेंट खत्म होते हैं और नुकीली संरचना टेल्सन उपस्थित होती है उसके आधार भाग में बेसल पोर्शन में एनस प्रेजेंट होती है। एनिमल के एक्सक्रीटरी सिस्टम उत्सर्जी तंत्र का निर्माण करने वाली जो संरचनाएँ यहाँ पर होती हैं उनकी ओपनिंग रीनल ओपनिंग, उत्सर्जी छिद्र जो है वो एनिमल के टिपिकल अपेंडेजेस जो होते हैं antenna, second pair of appendages जो होते हैं उनके इनर सरफेस के ऊपर रीनल अपर्चर्स प्रेजेंट होते हैं। जब हम अपेंडेजेस को डिटेल स्टडी करेंगे तब हम इसके बारे में आगे विस्तृत अध्ययन करेंगे।
इसके बाद आती है जेनाइटल ओपनिंग्स की। मैं बताना चाहूँगी Prawn जो है यूनिसेक्सुअल एनिमल है, यानी मेल और फीमेल यहाँ पर अलग-अलग एनिमल्स होते हैं। मेल जेनाइटल पोर जो होती है इसकी उपस्थिति फिर से अपेंडेजेस के साथ होती है। Fifth pair of walking legs यानी कि उदरीय उपांग जो हैं, थोरेसिक अपेंडेजेस जो हैं, उनमें जो लास्ट अपेंडेजेस होते हैं वहाँ मिलने वाली जो वॉकिंग लेग्स होती हैं उनके साथ मेल जेनाइटल पोर उपस्थित होता है। इसी तरीके से फीमेल एनिमल्स जो होते हैं उनमें भी वॉकिंग लेग्स के साथ जेनाइटल ओपनिंग प्रेजेंट होती है, लेकिन ये third pair of walking legs के साथ होती है। डिटेल में अपेंडेजेस के साथ हम इसको भी पढ़ेंगे। एक स्ट्रक्चर, एक स्पेशल ओपनिंग यहाँ पर एनिमल की और होती है, एक विशेष संरचना जो Prawn के अपेंडेजेस या टांगों के साथ उपस्थित होती है, उसे स्टेटोसिस्ट के नाम से जाना जाता है। स्टेटोसिस्ट यानी कि संतुलन पुट्टी, जो एनिमल का स्पेशल सेंस ऑर्गन है। यह सेंस ऑर्गन भी एनिमल के first pair of appendages, body के प्रथम सेगमेंट के ऊपर मिलने वाले जो अपेंडेजेस या उपांग हैं, जिन्हें एंटीन्यूल के नाम से जाना जाता है, उनके साथ यह ओपनिंग भी उपस्थित होती है। तो इस तरीके से इन टोटल Prawn के पास पांच तरीके के बाह्य छिद्र या ओपनिंग्स प्रेजेंट होती हैं, जिनके माध्यम से Prawn एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के साथ अपना कनेक्शन बनाता है। तो ये थी Prawn की External morphology के बारे में सामान्य जानकारी। कुछ आगे इन जानकारियों के साथ हम अगले सेशन में पढ़ेंगे।